हेलो एवरीवन, आज ये इकोनॉमिक्स पे हमारा दूसरा वीडियो है। इससे पहले हमने एक वीडियो डाला था इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, जिसमें हमने इकोनॉमिक्स के सिर्फ परिचय की बात की थी कि अर्थशास्त्र क्या होता है। ये हमारा दूसरा वीडियो होगा जिसमें हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था के उदय की बात करेंगे और आर्थिक नियोजन, साथ ही साथ योजना आयोग और नीति आयोग के बारे में हम इसमें इस वीडियो में जानेंगे। इकोनॉमिक्स का हमारा जो वीडियो होगा वो हफ्ते में दो या से तीन बार डाला जाएगा। और अभी क्योंकि हमारा भूगोल का जो जो सीरीज़ है वो अभी तक चल रही है, इसके ख़त्म होने के बाद हम एक नई सीरीज़ हिस्ट्री शुरू करेंगे। लेकिन जो ये इकोनॉमिक्स की वीडियो है ये सिर्फ हफ्ते में दो या तीन दिन ही डाली जाएगी, जिसमें हम लोग इकोनॉमिक्स से रिलेटेड उन उन तथ्यों की बात करेंगे जो कि एग्ज़ाम व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो आज शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था के उदय की। भारत की गुलामी, जब जब भारत उपनिवेशवाद था, यानी गुलामी का जब समय था भारत में, तो भारत की अर्थव्यवस्था का संचालन ब्रिटिश सरकार के द्वारा किया जाता था। ब्रिटिश सरकार ही यह तय करती थी कि भारत का व्यापार कब, कितना, कहाँ और किस स्थान से कहाँ कहाँ किया जाएगा। ये सारा निर्णय ब्रिटिश सरकार के हाथ में होता था। किंतु जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत के समक्ष ये बहुत बड़ी चुनौती थी कि भारत की अर्थव्यवस्था का संचालन किस प्रकार से किया जाए। तो भारत की अर्थव्यवस्था के मॉडल को लेकर काफी विवाद हुआ। भारत के समक्ष उस समय आज़ादी के दौरान दो प्रकार के मॉडल उसके थे उनके सामने। एक साम्यवादी मॉडल जो कि कृषि व्यवस्था पर बल देता है, दूसरा था पूंजीवादी मॉडल जो कि औद्योगिक व्यवस्था पर बल देता था। भारत में अत्यधिक जो जनसंख्या थी वो कृषि पर निर्भर थी, जबकि बहुत कम ऐसी जनसंख्या थी जो उद्योग संचालित करती थी। तो इस कारण जो कृषि वर्ग के लोग थे वो साम्यवादी मॉडल अपनाने पर बल दे रहे थे, जबकि उद्योगपतियों का मानना था कि भारत का विकास पूंजीवादी मॉडल से ही होगा। इससे संबंधित साम्यवादी व पूंजीवादी मॉडल जो था वो अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग रूप में प्रस्तुत किया गया। जैसे कि पूंजीवादी मॉडल जिन्होंने दिया था, जो चाहते थे कि पूंजीवादी इकोनॉमिक मॉडल हमारे देश में अपनाया जाए, उनका मानना था कि ये मॉडल उद्योग से तीव्र वृद्धि को संभव करेगा, यानी भारत में उद्योग व्यवस्था तीव्र होएगी। इस मॉडल का जो समर्थन था वो विश्व बैंक व अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जैसी संस्थाएं कर रही थीं और बड़े-बड़े उद्योगपति भी, भी यह का भी ये भी कहना था कि भारत में पूंजीवादी मॉडल विकास के लिए काफ़ी उपयुक्त होगा, क्योंकि ये उद्योग में तीव्रता लाएगा, भारत में उद्योग विकसित होगा, इससे कृषि का आधुनिकीकरण होगा और साथ ही साथ देश में प्रतिरक्षा शक्ति का भी उदय होगा। वहीं साम्यवादी मॉडल पर जो अर्थशास्त्री बल दे रहे थे, उनका मानना था कि भारत के पास उर्वरक भूमि अधिक है, यानी भारत के पास जो भूमि है वो अधिक है, वो भी उपजाऊ है। तो एक प्राकृतिक संसाधन हमारे पास मौजूद है जिसका प्रयोग कर कर हम भारत में आर्थिक विकास तेजी से कर सकते हैं। जो इस प्रकार के विचार दे रहे थे वो साम्यवादी मॉडल के समर्थक थे। इनका मानना था कि मानव पूंजी के लिए उच्च कौशल की आवश्यकता नहीं है, कृषि उत्पाद बढ़ाकर वह खाद्य सुरक्षा को हासिल किया जा सकता है। यानी ये कृषि उत्पाद को बढ़ाने की बात कर रहे थे। इनका मानना था कि भारत का विकास कृषि साम्यवादी मॉडल के तहत ही होगा, जिसमें हम कृषि पर अधिक बल देंगे। इसी साम्यवादी मॉडल से ही भारत में गरीबी का उन्मूलन किया जा सकता है। तो इस तरीके से साम्यवाद और पूंजीवादी जो मॉडल था इसको लेकर बड़ा विवाद हुआ, किंतु भारत सरकार ने जो एक बड़ा निर्णय लिया वो ये था कि साम्यवादी व पूंजीवादी मॉडल का मिश्रित रूप भारत में अपनाया गया। इस कारण भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है। भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था क्यों अपनाई, इसके कई कारण थे, जैसे कि 1929 में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो देश पूंजीवादी थे उनकी स्थिति काफी खराब हो गई थी। इन देशों में आर्थिक महामंदी पड़ी थी और स्थिति इन देशों की खराब हो गई थी। वही दूसरा जो कारण था वो था सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था में तीव्र वृद्धि। सोवियत संघ एक ऐसा देश है जहां पर साम्यवादी व समाजवादी प्रणाली पाई जाती है। ये देश उस समय काफी तीव्र वृद्धि कर रहा था। तीसरा कारण था कि दुनिया भर में बाजार की विफलता, यानी पूंजीवादी व्यवस्था जिन जिन देशों ने अपना रखी थी उनकी बाजार व्यवस्था पूरी तरह से तहस नहस हो गई थी। इन सब स्थिति को देखकर भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था के मॉडल को ही अपनाया था। मिश्रित अर्थव्यवस्था के भारतीय संस्करण की वास्तविक प्रकृति 1951 में दिखाई दी, लेकिन 1950 के दशक के बाद ही इसका विकास तेजी से होने लग गया था, होना शुरू हो गया था। 1915 में एक नया रूप इसका सामने आया नीति आयोग के रूप में, जिसकी हम अभी आगे विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। मिश्रित अर्थव्यवस्था का एक मुख्य विशेषता यह है कि इसमें नियोजन को अपनाया जाता है। नियोजन क्या होता है पहले ये समझते हैं हम लोग। नियोजन एक संगठित आर्थिक प्रयास है जिसमें एक निश्चित अवधि में यानी निश्चित समय में आर्थिक सामाजिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए आ, प्राप्ति के लिए प्राकृतिक व आर्थिक संसाधनों का विवेकपूर्ण ढंग से समन्वय व नियंत्रण किया जाता है। यानी देश के आर्थिक सामाजिक विकास के लिए पहले योजनाएं बनाई जाती है, फिर उसके बाद ही उसको व्यवहार में लाया जाता है। तो इसे ही हम लोग नियोजन कहते हैं।
भारत में नियोजन को लेकर अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग विचार दिए गए। तो सबसे पहला जो प्रयास किया गया था वो था एम विश्वेश्वरैया के द्वारा, विश्वेश्वरैया के द्वारा। इन, इन, इनका मानना था कि, कि भारत में जो नियोजन है यही नियोजन की प्रक्रिया अपनाई जाए और भारत में विकास तभी हो सकता है जब उसको नियोजित तरीके से किया जाएगा। इन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी the planned economy of India, जिसमें इन्होंने नियोजन के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा की थी। कांग्रेस ने सन 1938 में कांग्रेस योजना प्रस्तुत की थी। ये भी नियोजन का एक, एक, एक प्रक्रिया कह सकते हैं कि एक नया तरीका था जो कि कांग्रेस योजना के नाम से जाना जाता है। ये 1938 में कांग्रेस योजना समिति के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। 1944 में बॉम्बे प्लान हुआ था भारत में। ये पूंजीपतियों का एक सम्मेलन था जो कि बॉम्बे में हुआ था, जो कि योजना से संबंधित था। श्री मन नारायण ने का मानना था कि योजना जो बनाई जा रही है वो गांधीवादी योजना के तहत निर्माण की जानी चाहिए। ये एक ऐसी प्रकार की योजना थी जो कि विकेंद्रीकरण पर की संरचना पर अधिक बल देती थी। तो श्री मन नारायण ने गांधीवादी योजना पर काफी बल दिया था। ये एक ऐसी योजना जिसमें भारत के निम्न तबके के लोगों का भी विकास समाहित था। एम एन रॉय ने योजना का एक नया मॉडल दिया था जिसे कहते हैं जन योजना। ये सन 1945 में दिया गया था और ये एक ऐसा मॉडल था जो मार्क्सवादी समाजवाद पर आधारित था, यानी ये पूंजीवादी विरोधी व, व कह सकते हैं कि गरीब लोगों के हित में ये मॉडल था जो कि एम एन रॉय के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। ये जन योजना मॉडल था। सर्वोदय योजना मॉडल ये जयप्रकाश नारायण के द्वारा दिया गया था सन 1950 में। ये भी गांधीवादी मॉडल से ही कहीं ना कहीं प्रेरित था। तो ये मॉडल से संबंधित क्वेश्चन आते हैं कि जन योजना मॉडल किसके द्वारा प्रदान किया गया था, गांधीवादी योजना मॉडल किसके द्वारा दिया गया था, तो इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। अब बात करते हैं योजना की कि योजना का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। तो योजना का मुख्य उद्देश्य होता है देश में आर्थिक वृद्धि हो, इकोनॉमिक ग्रोथ हो तेजी से, गरीबी जो कि लंबे समय से भारत में प्रचलित है उसको उन्मूलन किया जाए यानी उसे खत्म किया जाए, भारत में अधिक से अधिक लोगों को रोजगार प्राप्त हो, भारत में आर्थिक असमानता पर नियंत्रण स्थापित किया जाए व सभी को एक समान कह सकते हैं अवसर प्रदान किया जाए और देश का प्रत्येक नागरिक आत्मनिर्भर बने। ये योजना का मुख्य उद्देश्य होता है। अब बात करते हैं योजना आयोग के बारे में। तो योजना आयोग की स्थापना सन 1950 में की गई थी। ये एक गैर वैधानिक निकाय है। गैर वैधानिक निकाय का मतलब होता है इसकी संविधान में कहीं भी कोई चर्चा नहीं की गई है। यह सरकार का एक सरकार सलाहकारी निकाय है जो कि सरकार को सलाह देने का कार्य करता है। इसका अध्यक्ष जो होता है वो प्रधानमंत्री होता है।
और इस प्रकार आप अनुमान लगा सकते हैं कि भारत के पहले योजना आयोग के अध्यक्ष कौन थे, जो कि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसके अंदर छह केंद्रीय मंत्रिमंडल के सदस्य व एक पदेन सभा सभा सदस्य, पदेन सभापति कह सकते हैं इसे, व सदस्य इसमें शामिल होता था। इसे, इस आयोग को कार्यकारी शक्तियां प्राप्त थी, अर्थात किसी भी प्रकार का देश से संबंधित कार्य व योजना निर्धारण का कार्य योजना आयोग का होता था। इसी योजना आयोग के द्वारा भारत में पंचवर्षीय योजना का निर्माण किया गया था। पंचवर्षीय योजना में कई महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि मैंने यहाँ छोड़ शॉर्ट शॉर्ट में लिख रखे हैं। पहले योजना समय कब से कब तक था, अध्यक्ष कौन थे और इस योजना में किस पर बल दिया गया था। पहली पंचवर्षीय योजना सन उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक थी। इसके अध्यक्ष थे हैरोड डोमर, ये पूछा गया क्वेश्चन। इस योजना में सबसे अधिक बल दिया गया था कृषि, सिंचाई और बिजली पर। दूसरी पंचवर्षीय योजना सन उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ तक बनी थी। इसके जो अध्यक्ष थे वो थे पीसी महालनोबिस और इसका मूल जो विषय था वो था औद्योगिकरण की तीव्रता। तीसरी जो योजना थी वो उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक थी। इसके अध्यक्ष सुखमय चक्रवर्ती थे। इसमें मुख्य बल दिया गया था, आ, इसमें मुख्य बल नहीं, मतलब ये योजना सफल नहीं हो पाई थी क्योंकि ये वह समय था जिसमें भारत व पाकिस्तान से भारत का युद्ध हुआ था। सन उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के मध्य युद्ध हुआ था, जबकि उन्नीस सौ पैंसठ में भारत और पाकिस्तान के मध्य युद्ध हुआ था, जिसके कारण ये योजना कारगर साबित नहीं हो पाई थी। उन्नीस सौ बासठ व उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध के कारण भारत की अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई थी। इस कारण योजना आयोग का जो कार्य था वो रोक दिया गया था। योजना आयोग का कार्य रोक दिया गया था, इसी कारण जो समय गैप हमें मिला था उसे योजना अवकाश के नाम से जानते हैं। योजना अवकाश उन्नीस सिक्स से उन्नीस सिक्स नाइन तक था। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि योजना आयोग या योजना अवकाश कब से कब तक था, तो उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक। चौथी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सिक्स नाइन से उन्नीस सेवन फोर तक थी। इसके अध्यक्ष अशोक मैनी थे और इसमें आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया था। पांचवी पंचवर्षीय योजना की हम बात करें तो उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी तक थी। इसके अध्यक्ष सी सुब्रमण्यम थे और इस इसका मुख्य विषय था, यानी इसका मुख्य उद्देश्य जो था पांचवी पंचवर्षीय योजना का, वो गरीबी हटा हटाओ था। रोलिंग प्लान की अगर हम बात करें तो रोलिंग प्लान 1978 से 1980 के बीच में बनाया गया था। ये बनाने वाले थे मोरारजी देसाई। इसका मुख्य उद्देश्य था प्रतिवर्ष उपलब्धि का मूल्यांकन करना, प्रतिवर्ष उपलब्धि का मूल्यांकन करना, यानी पंचवर्षीय योजना से जो योजनाएं बना जा रही हैं उसका लोगों पर क्या प्रभाव पड़ रहा है और इससे लोगों को क्या फायदे हो रहे हैं, इसका मूल्यांकन किया जा सके, इसी के लिए रोलिंग प्लान बनाया गया था मोरारजी देसाई के द्वारा।
छठी पंचवर्षीय योजना सन 1980 से 1985 थी। इसका मूल विषय था गरीबी हटाओ। सातवीं पंचवर्षीय योजना 1985 से उन्नीस सौ कह सकते हैं कि उन्यासी तक थी। इसके अध्यक्ष थे प्रणब मुखर्जी और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रणब मुखर्जी जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति भी रहे, आई मीन अभी राष्ट्रपति थे हाल ही में। इसका मुख्य विषय था रोजगार केंद्रीकरण, यानी अधिक से अधिक लोगों को रोजगार प्रदान किया जाए। नौवीं पंचवर्षीय योजना, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना भी काफी महत्वपूर्ण है। 2007 से 2012 तक इसका कार्य था। इसका मूल विषय था समावेशी विकास, ये भी काफी महत्वपूर्ण है। तो और भी कई प्रकार की योजनाएं हैं जो कि योजना आयोग की सबसे अंतिम जो योजना थी वो थी बारहवीं पंचवर्षीय योजना, जो कि पूरी नहीं हो पाई थी, इसे बीच में ही समाप्त कर दिया गया था। इसका कार्यकाल था सन 2012 से 2017 का। प्रत्येक पंचवर्षीय योजना का अलग-अलग लक्ष्य निर्धारित किया गया था। यहाँ मैंने सिर्फ तीन ही पंचवर्षीय योजना के बारे में बताया है कि वहाँ के कितने कितने किस लक्ष्य तय किए गए थे और वास्तविक कितने लक्ष्य की प्राप्ति हुई थी। पहले पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य तय किया था 2.1% का, जबकि हमें प्राप्ति हुई थी 3.6% का लाभ हमें हुआ था। योजना आयोग में 4.5 का लक्ष्य रखा गया था दूसरी, दूसरी पंचवर्षीय योजना में, किंतु प्राप्त हुआ था हमें सिर्फ 4.1। तीसरी पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य रखा गया था 5.6%, जबकि हमें प्राप्त हुआ सिर्फ 2.8%। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य कितना रखा गया था और कितना प्राप्त हुआ था, दूसरी पंचवर्षीय योजना में कितना रखा गया और कितना प्राप्त हुआ। अब योजना आयोग का अस्तित्व पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया गया है। जब से नरेंद्र मोदी, माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार जब से आई है, तब से इन्होंने लंबे समय से चले आ रहे योजना आयोग को समाप्त कर दिया और उसके स्थान पर अब नीति आयोग का गठन किया गया है। क्योंकि इसके पीछे का कारण ये बताया गया कि जो योजना आयोग है ये वर्तमान की अर्थव्यवस्था को चलाने में असक्षम है, इस कारण उन्होंने योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की है। नीति का मतलब उनका पॉलिसी नहीं है, नीति का मतलब है national institute for transforming India. इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ सॉरी, एक जनवरी 2015 में की गई थी। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होंगे, जो कि पहले हमारे जो ये प्रधानमंत्री हैं मनमोहन, मनमोहन कह रहा हूँ, मोदी जी, वो इसके पहले अध्यक्ष थे। और पहले उपाध्यक्ष के रूप में अरविंद पनगारिया को यहाँ पर आ, ये ओहदा दिया गया था। और इसमें चार संघीय मंत्री भी शामिल थे, गृह मंत्री, वित्त मंत्री, रेल मंत्री व कृषि मंत्री। इसमें गवर्निंग परिषद के सदस्य भी शामिल होते हैं और सभी राज्यों के राज्यपाल व केंद्र शासित प्रदेशों से इसमें राज्यपालों को शामिल किया जाता है। इसकी विशेषता यह है कि ये समस्याओं का जल्दी से समाधान करने में सहाय सक्षम है और सभी राज्यों को इसमें सहयोग दिया गया है। जिस प्रकार हम कह सकते हैं कि इसमें देश में संघवाद को लाने का एक तरीके से प्रयास किया गया है। सो ये था हमारा इकोनॉमिक्स पे दूसरा वीडियो, जिसमें हम लोग भारत के अर्थव्यवस्था के उदय के बारे में हमने इसमें चर्चा की। आशा करता हूं आपको पसंद आया होगा। तीसरा वीडियो हमारा 2-3 दिन बाद अपलोड होगा, जिसमें हम नेशनल इनकम के बारे में बात करेंगे। Thank you very much for watching.